नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सबीका हमारे यूटूब चैनल के उपर देखे दोस्तों हमने इंडियन हिस्ट्री से रिल्टेट जो मोस्ट इंपोर्टेंट किस रांटसर की सीरीज शुरू कर रखी है उसको continue करते हैं और आज के इस वीडियो में बात करेंगे प्रारंबिक मद्यकाल के बारे में जो आपका मद्यकाल इन भारत है complete अपन बात करेंगे इस वीडियो में फिलाल अपन प्रारंबिक मद्यकाल के बारे में बात करेंगे और जैसे जैसे चेप्टर आगे बढ़ते जाएंगे तो अपन अलग-अलग टोपिक उठाते जाएंगे जैसे पहले सल्तनत काल उठाएंगे उसके बाद में कोई दूसरा टोपिक तो ये एक स्रीज के मादे में से अपन इसको सुरू करेंगे देखे आज का लेसन अपन शुरू करते हैं और प्रारमिक मद्यकाल से रिलिटेड जो भी आज तक अग्जामी किसन पूछे गए हैं उन्हें सभी के बारे में अपन बात करते हैं तो देखे आज का पहला किसन पर आकर्मन करने वाले अरब मुस्लिम थे और 712 इसी में मुहम्मद बिन कासिम के द्वारा भारत पर आकर्मन किया गया था जो कहां का निवासी था एक अरब का निवासी था ठीक है और इस समय शिंद का साथ कौन था दाहिर था दाहिर इस समय शिंद का साथ सकता जिसे मुहम सनाव के सामने दे रहे हैं और गजनी इसका करेट आंस रोगा जो महमूद गजनवी यामीनी वंस का तुर्क सरदार गजनी के सासक सुबुक्त गीन का पुत्र था महमूद गजनवी जिसको गजनी के नाम से भी जानते हैं उसने भारत के उपर 17 बार आकरमन की ये लेकिन इन बारत में इस्थाई मुस्लिम सासन को इस्थापना करना नहीं था बलकि केवल उसने आकरमन के थे लूट पार्ट के मादिम से यहां की जो यहां का धन संपदा है उसको लूटने के लिए महमूद जो गजनवी है उसने भारत के उपर आकरमन के थे यहां पर जो इस्थाई म पुस्लिम सासरे उसकी स्थापना करना उसका उद्देश्य नहीं था तो जो सुल्तान महमुद है वो कहां का सासकता गजनी का सासकता फिर आपको इन्यक्ट की संदर का है तराइन की जो दूसरे लड़ाई हुए थी उसमें पर्थविराज को किसने पराजित किया था तो उसमें पर्थविराज त्राइन की औरपराज को किसने पराजित किया था तो दो यूद है वो बोहुंद गोरी औरप राज के मत्दि हुआ था इसलिए आपका जो उपसन मोहमत गोरी दे रखा है वो क्या होगा किस लड़ाई में मोहमत गोरी के लिए दिल्लीख खितर खोल दिया गया था तो देखे इसका करेट अंचर गा तरायन की दूसरी लड़ाई में 1192 इस्वी में जो तरायन का दूसरा युद लडा गया था उसमें मुहम्मद गोरी के लिए दिल्ली क्षेत्र खोल दिया गया इस युद में मुहम्मद गोरी ने इस क्षेत्र के उपर जो सासन करने वाले पर त्विराज चोहान थे उसको राजित कर दिया गया था और इस क्षेत्र पर बाद में अपना अधिकार उन्होंने कर लिया थ यह जो क्यूशन है वो इस तरीके से भी आ सकता है कि तराइन का जो दिवतिय युद्ध है वो किसके बीच में लड़ा गया था तो इसको अपने इस तरीके से बहुते हैं मुहमद गोरी और पर्ट्विराज चोहान के मदे लड़ा गया था तो तराइन की दूसरी लड़ाई यह क्या होगा इसका correct answer का फिर आपको restriction दिरका है निम्न में चे किस राजपूत राचा ने मुहमद गोरी को पहली बार हराया था तो वो कौन से राजपूत राचा थे बगहर भीम थे मुहमद गोरी को पहली बार अनहिल वार्ड के सास्क जो भीम दियुतिय है उन्होंने 1188 1188 issue में हराय था तो इसमें बगेल भीम क्या होगा इस question का correct answer होगा उसके बाद में आपको restriction क्या जो कुच MR करने वाले question में से आपको दे र Robin आर्न इसका आै कि बुच्न का मिलान सही क्या गया है तो यह आपको को फ्सिल्तान सो महदा को लुटने क कारी किया था तो यह आपको बिल्कुल सही दे रखा एंपको यह जो महमद गोरी, सिंद पर विजय, अलावदिन खिल जी, बंगाल में विद्र है, मुहमद बिन तुगलक और चंगेज खाने पर आकर रहे हैं, यह आपको इसमें गलत दे रहे हैं, महमुद, सुल्तान महमुद है, वो सोमनात को लूटना, यह जो गटना है, वो बिल्कुल सही दे रहे ह क्यापन बात करते हैं, तो देखिये एक क्यूतन आपके एकजाम में पूचत साता है, कि अल्बरॉनी के द्वारा अरबी में लिखी किताब, जिस में उप महादीब का लेखा जुक्ता है, उसका नाम क्या है, किताब अल-हिंद, किताब अल-हिंद के नाम से उसको जाना जा सुल्टान महमुंद गोरी था जिसके बारे में पई अपने बात की है आपको बताना कि वह कहां का सा सकता है तो वह अफगानिस्तान का सा सकता इसके रावा देखें जो चच नामा है उसमें कौन सी विजए के इतिहास का record है चस्य नामा है उसमें कौन सी विजे की इतिहास का record है अरब अरब क्या होगा इस question का correct answer होगा एक question आपके exam में आता है यह उप महाधीब का जो लेख लिखने का कारी है वो गजनी के सुल्तान महमूद के दौरा किस विद्वान को सोपा गया था यह question भी कई बार exam में पूछा दाता है तो अल बरूनी को वो कारी है सोपा गया था ठीक है तो यह आप थोड़ा सा द्यान में रिखना तो देखे दोस्तों प्रारंबिक मद्यकाल से रिल्टेट जो most important किस नानसर बनते हैं वो कुछ इसी तरीके से अग्जाम में पूछे जाते हैं नेस्ट वीडियो में अपने बात करेंगे सल्तनत काल से रिल्टेट जो most important किस नानसर बनते हैं उसके वारे में अपने बात करेंगे वीडियो सलगाते हैं लाइक करके मोटिवेट करें अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करना ताकि उनको भी अपनी स्टेडी के दिल्ट बेरिफिट में सके चैनल पर पहली बार आये हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ में गंटिक आकन को प्रेस कर लेना आकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेसन आपको समय इसमें पर प्राप्त हो सके